नमस्कार में वसे कराज तो चलिए आज हम बात करने वाले हैं इंडिया रेलवे के बारे में जिसका नुट्फिकेशन जारी हो गया है लेबल वन के लिए गुरूबडी के लिए और वहां पे आई टी आई को बिल्कुल हटा दिया है और तेंथ वालों को मौका दिया है तो चलिए आज हम बात करने वाले हैं कि सरकार जो इक ITI लोग के सांद जो दोगला विभार कर रही है और उसका रिजल्ट सामने है कि उन्होंने ITI को optional में रखा है कि आप ITI कि तो ही भर सकते हैं, नहीं कि तो ही भर सकते हैं, लेकिन यह सारा सर गलत है जितनेभी तेंथ वाले हैं, जो 10 भी पास किये हैं, और 12 किये हैं, गरियोएसन किये हैं, चीदि किये हैं, जो भी किये हैं, बहुत खुश हो रहे हैं, कि 3 वालों को मौका मिल रखाय लेकिन उनकी खुशी विलकुल करत है इसलिए कर रहता है कि वो तेंथ करने का मतलब ही हो कि उसमें 12 वाला भी फॉर्म भरेगा, गरिवेशन वाला भी फॉर्म भरेगा, जो प्येश्डी वाला भी फॉर्म भरेगा रिलेवन ये बात नहीं सोचा, हमारे गॉर्मेंट नहीं बात नहीं सोचा और हमारे साथ नाइनसाफी हुई है और इसका परिणाम तो आने वाले दिनों मिलेगा ही लेकिन ये सरकार को हमारे जो ITE के जो इंस्चूर्शन है, कॉलेज है और जो ITE कर रहे हैं जो कर चुके हैं उनके जो मनोदासा या उनकी जो बिरजगारी है उसको नहीं समझा गया है तो यह सारा सर गलत है दुसरी चीजी है कि साहनभूती के लिए वहाँ पे टेंथ अब लिग करके और करके ITE लिखा हुआ और मतलब या आप जरी नहीं कि आप ITE किया है नहीं कि तो उसको भी हटा देना चाहिए था क्यों साहनभूती दे रहे हैं कि ITE वालों को भी रख्या है ऐसा नहीं है आपने जो टेंथ के साथ और लिख दिया ना कि आप ITE के लिए ऑप्शनल दे दिया तो उसी समय सारे ITE लोगों जितने देश में हर साल 22 लाख ITE करने वाले बाहर निकलते हैं सब कि हम लोग मजबूर नहीं हैं हम लोग मजबूत हैं हम लोग काम करके मेहनत करके कामाना जानते हैं और मेहनत करके क्लास की हैं बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि ITE वाले लोग बकवास हैं और लोग टेकनिकल में फिले कोई टेकनिकल नॉलेज नहीं है ता ऐसा नहीं है अगर ऐसा है तो NCPT certificate क्यों देती है आप उस government से पुछिए ना जो एक्जाम लेती है क्या हो फिरी में certificate बाट रेत आप क्यों नहीं ले लेते हैं आप दस्वी पास की है ना तो आप भी ले लिजिए ना ऐसा बिलें मत किजिए और हम लोगों का जो बिचार है जो आईटी की ह और लोग तो इसके खिलाप है और इसके आने आगे क्या होगा क्या करना चाहिए इस पर हम बात करते हैं कि दखिए सबसे पहले में हम लोग पास option है कि हम लोग कोट जा सकते हैं और इसके बिरूद अपना आवाज उठा सकते हैं और बहुत सारे माध्या में सरकार को हम पोस्ट के लिए जिस पोस्ट के लिए जो कौलिफिकेशन होना चाहिए जिसके लिए जो योग है उसको नहीं रखा जाता है बहुत सारे इससे चीज़ें समस्या हैं और इसी का वज़य कि आज 72 साल के बाद भी इंडिया उसी जवापर खाड़ा है और चाइना अमेरिका का टकर दे रहा है रीजन नहीं है जो जिस पोस्ट के लिए योग नहीं है जो कलिफिकेशन योग नहीं है उसको या तो कॉंट्रेक्ट बेस पे आज समीधा पर कह सकते हैं या गेस्ट के रूप में रखा जाता है काम चला जाता है और बाद में उसको परमनेंट किस तरह से र रहेगा तो लोग अफिसर हैं वो पढ़े लिखे इंसान है और बड़े-बड़े एक्जाम को लिफाई करके वोग आते हैं उन्हों को इतना दिमाग चलता ही किस तरह से एक चीज को बिक्सित करना है रहे लोगों कैसे डेवलप करना है उस डेवलप करने के लिए उन्होंने इसा फैसल लिया था लेकिन हमारी गवर्मेंट हमारे जो मुनिष्टर है उन्होंने इस फैसल को बदल दिया तो क्या मुनिष्टर जी या क्या मंतराले इस बात को सोचा क कि जिस मनिश्ट्री के अंदर रेल मंत्रा आले है, रेल मंत्रा आले का इस पर विचार की एक उस जो ओफिसर था, जिन्होंने ये लिखा था, अनिल कुमार जिन नहीं दे सकते, कि आईटे ही होना चाहिए, तो उनके पीछे उनके क्या मोनों भाना थी, कोई पोल्टीस नहीं चाह रहा थी कि एक योग आ इंसान आए और इस पोस्ट के लिए काबिल हो, और आच्छा से रेलेवे काम हो, आज भी जो रेलेवे में जीत तरह से सिस्टम है, वो क्यो रेलेवे ट्रेंड के उडिले चर रहे है, क्यो नहीं प्रेटरियों पकाम आच्छा हो रहा है, यह सार पाई लगाते रहते हैं, पैसे देते हैं, घुसखोरी करते हैं, तो यह काम नहीं होता है, एक्सिडेंट होती है, बहुत सरी समयस्यां आती है, तो इस समयस्यां के निदानी के लिए रेलेवे के जो अधिकारी थे, नीदे सकते, अनिल कुमार जीनों ने यह फैसला लिया थ यह फीसली समय है बीचार का